हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Vivek Mishra Trading में। मिस्टर हम लोग जिस कंपनी के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं, दो कंपनी है दोस्तों बेसिकली, और दोनों के दोनों ही बैंक हैं। PSU Bank में देखिए अभी इनका हो रखा है, अभी ये कब तक प्राइवेटाइजेशन की भी इनकी बात चल रही है। लास्ट ईयर हम लोगों ने शायद कोविड से सुनना शुरू किया था और अभी तक इस पे कुछ नहीं, जबकि 2021 में ही कहा जा रहा था कि ये सब कंप्लीट हो जाएगा इनका प्राइवेटाइजेशन, क्योंकि मेनली जब क्लियर हुआ था कि किनको मेनली हम लोग करने वाले हैं तो उसमें दो नाम थे, एक था Indian Overseas Bank और दूसरा आया था Central Bank of India. और उसके बाद से कोई उस पर ना चर्चा है, ना कोई इतनी नई खुल के कोई इतनी लेटेस्ट अपडेट नहीं है प्राइवेटाइजेशन को लेके। बट उस न्यूज के चलते, उस खबर के चलते शेयर ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, रैली अपनी मूवमेंट जो ग्रोथ थी सारी बहुत अच्छी मेंटेन करके रखा था। तो दोनों के ऊपर अभी हम लोग अपडेट लेंगे, इनके चार्ट पे बात करेंगे, जितना भी लेटेस्ट अपडेट होगा सब डिस्कस करेंगे। मेरे साथ वीडियो में बने रहिए, जो चैनल पे नए चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं न्यूज़ और डिविडेंड अनाउंसमेंट के लिए, QUARTERLY अर्निंग रिजल्ट्स के लिए लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फटाफट समझते हैं दोस्तों। तो IOB पे बात करें, मैं इसका देख रहा था कि क्या-क्या कुछ लेटेस्ट आया है, क्यों आज ये मूवमेंट कर रहा है। तो मुझे एक खबर मिली कि आज इन्होंने नया अपना ईडी अपॉइंट किया है, जिसकी वजह से शेयर में थोड़ा हो, इनके वजह से ये थोड़ा अच्छी गुड न्यूज़ थी कि इन्होंने कुछ चेंज किए हैं वो, और इनकी वैल्यू होगी, इस वजह से जो मूवमेंट थी इसमें हमको थोड़ी अच्छी देखने को मिली है। बाकी इसकी कंडीशन और बाकी चीज़ों में बात करें दोस्तों तो करंटली ये शेयर तेईस रुपये पैंतालीस पैसे पे trade कर रहा है। आज की दिन की जो ग्रोथ थी वो बहुत शानदार थी। जनवरी 26 को इसके क्वार्टर टू के रिजल्ट आएंगे और मैंने जैसा कि अभी इसको दो हफ्ते पहले ही आप लोगों को अपडेट किया था, क्योंकि इसके रिजल्ट्स आ रखे थे क्वार्टर टू के, तो उस वजह से हम लोगों ने इसको डिस्कस किया था और मैंने आपको अपडेट्स दिए थे कुछ नए target के बारे में। अब क्यू थ्री रिजल्ट्स जो हैं इसके ये जनवरी 26 तक आएंगे। अर्निंग पर शेयर की बात करें तो वन हो रहा है, मार्केट कैपिटल बहुत बड़ी होल्ड करता है शेयर। प्राइस अर्निंग रेशियो हमको इसका 21.25 देखने को मिल जाता है, जो कि सेक्टर वाइज दोस्तों सही जगह है, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी इसकी अगर इंडियन रुपीस में मार्केट कैपिटल देखें तो शानदार है ही। बुक वैल्यू इसकी 12.2 की आ जाती है और बुक वैल्यू से शेयर अभी क्योंकि फेस वैल्यू में कोई चेंज नहीं है तो ट्वेल्व रुपीज ट्वेंटी पैसे से जो है एक तरीके से हमको अच्छा खासा ऊपर देखने को मिलता है। बट कंडीशन वाइज क्योंकि इसका लो आपको देखने को मिलेगा, पर ये पोटेंशियल से रखता है बैंक दोस्तों काफी ऊपर तक जाने का। जैसे इसके अगर हम ओल्ड टाइम का देखें डाटा तो वहां पे टू हंड्रेड ट्वेंटी नाइन रुपीज तक शेयर जा रखा है विदाउट अपना एक बार भी स्प्लिट, स्प्लिट हुए। तो इस हिसाब से समझ सकते हैं दोस्तों कितना अंडर वैल्यू परफॉर्म कर रहा है ये बैंक। बारह महीने की कंडीशन की बात करें तो सेल ग्रोथ हमको इसकी 5.69% देखने को मिलती है, प्रॉफिट इसका 50% इंक्रीज हुआ है।
अभी करंटली लास्ट ट्वेल्व मंथ से। और क्यू वन क्यू बेसिस पे देखा जाए, मतलब क्वार्टर वन से अगर क्वार्टर टू को कंपेयर किया जाए, जो अभी क्वार्टर टू का रिजल्ट आया था जिसको मैंने डिस्कस किया था, तो वहां पे 27.8% का हमको जंप मिलता है क्वार्टर टू में। तो बेसिकली अच्छा कंडीशन में है, बहुत बड़ी प्रमोटर्स की होल्डिंग्स इसमें आ जाती है, रिटर्न इक्विटी भी ठीक दिख रहा है। तो इसमें इसीलिए दोस्तों मैं आप लोगों को रिकमेंड करता हूं, क्योंकि प्राइवेटाइजेशन से जो इसकी ग्रोथ है वो बहुत तेज हो जाएगी, क्योंकि बेसिकली बैंक थोड़ा और आ, अपने आप को एक तरीके से प्रॉफिट के तरफ ज़्यादा रखेगा। जैसा कि नॉर्मली इस टाइम पे इसका कंडीशन फाइनेंसिंग का आप देखेंगे तो कुछ भी नहीं है, सब आ, मतलब नील बटा शून्य है, नेगेटिव में ही हमको देखने को मिलता है। अदर इनकम स्रोत से इसमें जो है यहाँ पे हमको नंबर इसके देखने को मिलते हैं, जिसकी वजह से बैंक एक तरीके से कंटिन्यू है, अपने आप को कंटिन्यू रख रखा है। और यहाँ पे बाकी चीजें भी मेंशन है, ग्रॉस एनपीए, नेट एनपीए। अभी अगर हम लोग दोस्तों इसके 12 महीने की कंडीशन की बात करें तो यहाँ पे 1900 करोड़ का नेट प्रॉफिट हो रहा है बैंक को 12 महीने कंडीशन में। और पुराने पिछले दो दो ईयर से ही हमको देखने को मिलेगा, दो एफ आई ईयर से, कि इसमें जो नंबर है वो बेटर हुए हैं, वरना पुराने डाटा में हमको ये खराब ही देखने को मिला था। लगभग हम लोगों ने छः साल इसको खराब देखा, 2014 से पहले ये थोड़ा अच्छा देखने को मिल रहा था। तो इसमें कुछ चेंजेस हुआ है। और यहाँ पे देखिए कितना बड़ा टैक्स पे किया था 2015 में, तो उस हिसाब से इसका कंडीशन थोड़ा डाउन हुआ था। अब अगर हम लोग इसके चार्ट पे अपडेट लें दोस्तों, तो इसके चार्ट पे जैसे कि अभी हम लोगों को पुराना डाटा भी देखने को मिल जाएगा कि कहाँ पे लास्ट टाइम डिस्कस किया था, क्या जोन्स दिए थे मैंने आपको। तो 17 के सपोर्ट के साथ 18 के अराउंड बाइंग की कॉल थी, target 22 का था, उसके बाद 26 का था, तो ऑलरेडी 22 अचीव हो चुका है, मतलब हिट हो चुका है target. तो नेक्स्ट target और बाई जोन जान लीजिए। नया जो जोन दिखता है स्टॉप लॉस उन्नीस रुपये पचहत्तर के पैसे के साथ। करंटली आप इसको खरीदने के लिए इक्कीस रुपये पंद्रह पैसे, जो मतलब खरीदना ही चाहते हैं, जो होल्ड कर रखे हैं तो वो होल्ड ही करके चलें, जो लॉन्ग व्यू के लिए देखते हैं वो मतलब इसको करंट प्राइस पे भी खरीद सकते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली इतनी ही छोटी रैली के लिए नहीं है, ये काफ़ी ऊपर तक जा सकता है शेयर, बहुत होप है इस बैंक से। बाकी अगर जो लोग शॉर्ट टर्म के लिए देखते हैं उनके लिए ये इक्कीस रुपए वाला जोन इसीलिए मैं मार्क करता हूं कि तुम लोग इसी जोन में खरीदो ताकि लॉस ना होए, क्योंकि अभी ऊपर पे खरीद लिए प्रॉफिट बुकिंग आई तो वो जोन से वापस फेल होके नीचे आने की संभावनाएं बनती हैं। तो मैं हमेशा ऐसे जगह पे कॉल देता हूं जहां पे अगर खरीदते हैं तो यहां से संभावनाएं जो हैं वो ज्यादातर मतलब अपवर्ड मूवमेंट की रहे। ठीक है, तो ये हो गया इस पे। अभी हम लोग 26 का लेके चलेंगे target, उसके बाद 38 तो काफी लॉन्ग व्यू के हिसाब से है, पर इसमें उम्मीद है दोस्तों क्योंकि काफी बेहतरीन है। अब बहुत लोग इसमें यह भी पूछते हैं कि सर दो बैंक के ऊपर हम लोग बात कर रहे हैं तो आपको बेसिकली कौन सा अच्छा लगता है, Central Bank या IOB?
तो देखिए दोस्तों, दोनों ही अपने अपने जगह पे ठीक हैं, दोनों आपको लगभग ऑलमोस्ट सेम प्राइस रेंज में मिल जाते हैं, कोई इसका अंतर नहीं है। पर यहाँ पे कुछ चीजें हैं जो आपको नोट करनी चाहिए अगर आप इन्वेस्टमेंट पर्पस से देखते हैं। जैसे कि अभी हम लोग Central Bank का बात करेंगे तो इसके साथ ही मैं आपको पुराना अभी जो हमने डाटा रिव्यू किया है उसके हिसाब से मैं बताता हूँ। तो सबसे बड़ा चेंज जो है वो जो कि आपको देखने को मिलेगा कि IOB जो है उसकी 400 बिलियन के अराउंड मार्केट कैपिटल है और Central Bank की अराउंड 200 है, मतलब ऑलमोस्ट हमको हाफ के अराउंड देखने को मिलता है, ठीक है। ऑलमोस्ट कह रहा हूं मैं क्योंकि यहाँ पे 403 है, वहां पे 204 है, तो ठीक है, तो ऑलमोस्ट 200 का हमको यहाँ पे गैप देखने को मिलता है। 200 बिलियन बड़ी है उसकी मार्केट कैपिटल IOB की, तो Central Bank उस हिसाब से कम पे है, पर 2000, 20,000 करोड़ की, 22,000 करोड़ की जो मार्केट कैपिटल है ये भी छोटी नहीं होती, कोई इसका इफेक्ट नहीं है, ठीक है, इन्वेस्टर पर्पज से कोई इसका इफेक्ट हमको नहीं देखने को मिलेगा। बाकी इसकी कंडीशन और NEWS की बात करें तो ना लास्ट टाइम जो NEWS बड़ी निकल के आई थी वो अक्टूबर 21 की थी और जो कि उसका रिजल्ट आया था जब मैंने आपको अपडेट किया था। अभी अगर हम लोग दोस्तों इसके फाइनेंशियल कंडीशन पे बात करें तो ये शेयर भी ऑलमोस्ट आपको प्रमोटर्स होल्डिंग काफी बेहतरीन देखने को मिलेगी। ये भी शेयर अपने पुराने टाइम में बहुत ऊपर तक जा रखा है, जैसे IOB गया था। मार्केट कैपिटल इसकी जो हमको देखने को मिलती है वो भी बहुत शानदार है। 12 महीने की कंडीशन में इसका जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो बहुत बेहतरीन है IOB से हमको, क्योंकि इसका 300 प्लस पे दिखता है, उसका 500% प्लस पे दिखता है, ठीक है। बाकी इसका क्यू ऑन क्यू बेसिस पे देखा जाए तो ये ऑलमोस्ट दोनों ही बैंक अच्छे परफॉर्म कर रहे हैं इस फील्ड में। क्वार्टर वन से क्वार्टर टू में हमको इतना कुछ गैप नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। बाकी इसकी भी फेस वैल्यू 10 है, मतलब एक बार भी शेयर स्प्लिट नहीं हुआ है। इसकी बुक वैल्यू थोड़ी ज्यादा अच्छी है IOB से, तो मतलब अगर आप करंट प्राइस पे भी खरीदते हैं तो आप थर्टी वन रुपीज का तो target आंख बंद करके लेके चल सकते हैं। फिलहाल ये शेयर जो है ये काफी ऊपर तक हमको 50 प्लस अराउंड भी target इसमें इजीली मिल सकते हैं, क्योंकि जिस हिसाब से इसकी कंडीशन है उस हिसाब से इसका आपको उससे और अब लेके चल भी सकते हैं target. बाकी इसके परफॉर्मेंस के ऊपर बात करें दोस्तों तो ये बीच में इसको फाइनेंसिंग से इतना बड़ा लॉस नहीं होता, बट स्टिल इसको भी हुआ था, पर बीच में इसके दो क्वार्टर काफी अच्छे हुए थे, तो उम्मीद यहाँ पे हम लोगों को काफी अच्छी हो गई थी, बट वापस से इसका थोड़ा डाउन परफॉर्म रहा है, तो इसका भी उसी तरीके से है, पर ये भी ठीक ठाक अपना मतलब चल रहे हैं बैंक, कोई इसमें दिक्कत की बात नहीं है। और यहाँ पे इसका जो है 1250 करोड़ का प्रॉफिट हो रहा है 12 महीने की कंडीशन में। ऑलमोस्ट डबल मार्केट कैपिटल के साथ भी IOB का भी हमको मतलब कुछ इतना ज्यादा डिफरेंस हमको नहीं देखने को मिलेगा सेंट्रल वाले से, ठीक है। तो दोनों ही बैंक दोस्तों बेहतरीन है, इसमें कुछ ये नहीं है कि मैं इसमें करूं ऐसा। अगर आपको लगता है कि एक ही में जाना है उससे बढ़िया है, आप अगर आपके पास 40,000 है इन्वेस्टमेंट के लिए तो 20 इसमें इन्वेस्टमेंट करिए, 20 उसमें इन्वेस्टमेंट करिए, इस हिसाब से आप कर सकते हैं।
बाकी इसके अगर चार्ट पे अपडेट लें तो इस पे हम लोगों ने क्योंकि काफ़ी पहले डिस्कस किया था तो अभी इसके लेटेस्ट कंडीशन में उन्नीस रुपए के अराउंड मैंने आपको बताया था। फिर तेईस रुपये पचासी पैसे, चौबीस रुपये पैंसठ पैसे का target था, दोनों अचीव हो चुके हैं। तो नए target और नए बाई जोन जान लीजिए, जो इसमें बन के चल रहे हैं वो मतलब होल्ड करके चल रहे हैं वो होल्ड करके ही चलें। नया जो सपोर्ट और लेवल्स दिखते हैं वो मैं मार्क कर देता हूं। तो उन्नीस रुपये तीस पैसे के अराउंड सपोर्ट दिखता है, खरीदने का जोन इसका दोस्तों इक्कीस रुपये पैंतीस पैसे के अराउंड है। फिलहाल इसमें जो अभी अपकमिंग target के लिए था वो छब्बीस रुपये दस पैसे, अगर ये कल इसके ऊपर क्लोजिंग देता है तो इजिली हमको नेक्स्ट वीक अचीव हो सकता है ट्वेंटी एट का। और ये दोस्तों काफी स्ट्रांग जोन है प्रॉफिट बुकिंग का, तो इस लेवल के अराउंड थोड़ा ध्यान रखिएगा। अगर आप शॉर्ट टर्म या उसके लिए देख रहे थे तो इस लेवल के अराउंड आप बुक कर सकते हैं, क्योंकि वापस से फिसल के हमको लोअर लेवल देखने को मिल सकते हैं, चांसेस क्योंकि ज्यादा है। अब ऐसा चांसेस क्यों दिख रहा है हमको, क्योंकि ऑलरेडी एक बार ऐसा हो रखा है यहाँ पे इस लेवल के अराउंड जब शेयर काफी उठ के ऊपर गया था तो यहाँ पे थोड़ा रेजिस्टेंस लेवल स्ट्रांग है। मतलब रेजिस्टेंस लेवल स्ट्रांग का मतलब ये हो गया दोस्तों कि यहाँ पे थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग की पोजीशंस जो है वो ज्यादा है। तो फिलहाल यही अपडेट हो जाएगा। और इसके अगर नए target की बात करें, 28 वाला अगर अचीव होता है तो उसके बाद क्या लेके चलना है, तो उसके बाद हमको थर्टी फोर रुपीज की रेंज दिखाई देती है, तो आप थर्टी फोर रुपीज का भी target इसमें लेके चल सकते हैं। तो यही अपडेट हो जाएगा दोनों बैंक पे। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, मिलते हैं आपको नेक्स्ट के साथ नेक्स्ट वीडियो में।